Okay, so this is lecture number ten of engineering drawing. आज का टॉपिक है types of graphical scale. Graphical scale ये क्या है? वह स्केल जो ड्राइंग शीट पर बनाई जाती है। देखो यहाँ पे डायग्राम देखो, ऊपर किलोमीटर लिखा है, नीचे माइल्स लिखा है। ये भी एक Graphical Scale है। ये एक लाइन बनी हुई है, इसके ऊपर ये ये कुछ पॉइंट्स बने हुए हैं और जिसके ऊपर डिस्टेंस लिखा हुआ है और इसके ऊपर यूनिट लिखी हुई है। इसी प्रकार से ये भी एक स्केल है जिसमें काला पट्टा सफ़ेद पट्टा, काला पट्टा सफ़ेद पट्टा है। इसके ऊपर भी कुछ संख्या लिखी हुई है। ये भी उस दूरी को दर्शा रहा है जो ये स्केल नापने में सक्षम है। नीचे देखो, यहाँ पे भी डेसीमीटर लिखा है, मीटर लिखा है और यहाँ पे क्या लिखा है, सेंटीमीटर। ये भी एक स्केल है। इस स्केल को बोलते हैं डायगोनल स्केल। उसका कारण है कि यहाँ पे ये जो लाइन है, जो वर्टिकल लाइन के पास में बनी है, जो थोड़ी थोड़ी तिरछी है, ये डायगोनल पैटर्न की लाइन है। एग्जैक्ट डायगोनल नहीं कह सकते, पर ये उसी प्रकार का पैटर्न है। ये भी एक स्केल होती है। हमें इन दोनों स्केलों को बनाना सीखना है और ये एग्ज़ाम में हर साल आता है। तो आगे बढ़ते हैं। हम्म। आज जो आप पढ़ के सीखेंगे उससे सी ओ वन जो अचीव होगा वो है prepare basic engineering format, drawing format. Learning outcome, आज के लेक्चर के बाद आप Graphical Scale के टाइप्स की लिस्ट बता पाएंगे। तो सबसे पहले बात करते हैं Graphical Scale, थोड़ा सा रिवीजन भी हो जाएगा आपका। ये वो स्केल है जो ड्राइंग शीट पे बनाते हैं। यहाँ पे वो फिर से मैंने फ़ोटो यहाँ पे रखा है, देखो एक लाइन है और उसके ऊपर बिंदु बने और उसके ऊपर संख्या लिखी हुई है। इस प्रकार की स्केल आपने पहले भी देखी है, मुझे, मुझे तो याद आ रहा है मैंने देखी है। <laughs> गूगल मैप पर देखी होगी आपने, नहीं याद? गूगल मैप खोलो अभी वीडियो को रोक के और देखो, उसमें कोई भी जो भी आपको दिख रहा होगा उसमें राजगढ़ है या मध्य प्रदेश है, उसको आप पिंच टू जूम करके देखो मतलब दो उंगलियों से जूम करते हैं ना अपन चित्र को, उस प्रकार से <clears throat> गूगल मैप को भी आप बड़ा कर सकते हो। तो जिस दौरान आप उसको बड़ा या छोटा करोगे गूगल मैप को, उस दौरान आपको सीधे हाथ में नीचे की तरफ़ ये स्केल दिखेगी। और जैसे जैसे आप जूम इन जूम आउट करते जाओगे या बड़ा या छोटा करते जाओगे गूगल मैप को, वैसे वैसे ये स्केल भी बढ़, बढ़ी या सिकुड़ती हुई दिखेगी आपको, ये एडजस्ट हो जाती है गूगल मैप में, अभी नहीं। <laughs> तो Graphical Scale को बनाने की क्या ज़रूरत पड़ी? देखो, सबसे पहले जब भी स्केल शब्द सुनते हैं तो अपने दिमाग में वही आता है, क्या बाज़ार से प्लास्टिक की स्केल खरीदते हैं, उसका इस्तेमाल करते हैं, वो स्केल। उस प्लास्टिक की स्केल में सेंटीमीटर के रेखाएँ बनी रहती हैं, निशान बने रहते हैं, वन सेंटीमीटर, टू सेंटीमीटर, और उन सेंटीमीटर की रेखाओं के बीच में और बारीक बारीक रेखा रहती हैं जो मिलीमीटर को दर्शाती हैं। वो है सामान्य स्केल। एक असामान्य स्केल भी बनाई जा सकती है जिसमें हम रेखाएँ एक एक सेंटीमीटर दूरी पर ना बनाते हुए किसी और दूरी पे बनाएँ। मान लो हर डेढ़ डेढ़ सेंटीमीटर पे रेखाएँ बनाएँ और उसके ऊपर अलग यूनिट लिखें, अलग यूनिट सेंटीमीटर नहीं कुछ और लिखें। मान लो उसके ऊपर अपन लिख दें डेसीमीटर, और वो जो बड़े बड़े पॉइंट्स हैं डेढ़ डेढ़ सेंटीमीटर की दूरी पे जो रेखाएँ हैं उनके बीच के हिस्से को और दस दस भागों में विभाजित कर दें और वो एक भाग मान लो हो जाए सेंटीमीटर, तो ये एक तरह की कस्टमाइज्ड स्केल हो जाएगी, असामान्य स्केल हो जाएगी। वो असामान्य स्केल हम ड्राइंग शीट पर बनाते हैं। उसकी ज़रूरत कैसे पड़ सकती है मैं बताने की कोशिश करता हूँ। जैसे पहले आपने कोई फिल्में देखी होगी जिसमें नक्शे से खजाने की खोज करते हैं, नक्शे के ऊपर आर एफ लिखा हो सकता है, जैसे मान लो एक बटा पच्चीस तो या एक बटा ढाई सौ, ढाई सौ मान लो, तो इसका मतलब ये होगा कि ढाई सौ मीटर की दूरी ग्राउंड की एक मीटर की रेखा से नक्शे में दर्शाई जा रही है। मेरी बात समझे? एक बटा पच्चीस अगर लिखा है तो इसका मतलब नक्शे में अगर एक सेंटीमीटर की रेखा बनी है तो वो ज़मीन के 25 सेंटीमीटर की दूरी को दर्शा रही है। अगर आप भारत का नक्शा उठाओगे तो ये रेशो आर एफ ये और भी एक बटा के नीचे जो संख्या है वो और भी अधिक मिलेगी। हो सकता है आपको मिले एक बटा पाँच हज़ार, मतलब या एक बटा पाँच लाख, जिसमें एक सेंटीमीटर की रेखा पाँच लाख सेंटीमीटर को दर्शा सकती है। पाँच लाख सेंटीमीटर कितने होंगे? सौ सेंटीमीटर से एक मीटर बनेगा, तो वो पाँच लाख सेंटीमीटर हो जाएँगे पाँच हज़ार मीटर, और एक हज़ार मीटर से एक किलोमीटर बनता है, तो पाँच हज़ार मीटर बन गए पाँच किलोमीटर। तो एक सेंटीमीटर की रेखा पाँच किलोमीटर की दूरी दर्शा रही है। शायद मध्य प्रदेश के आपके पास अगर हो नक्शा तो उसको खोल के देखना, आपके घर पे कोई तो नक्शा होगा, या तो भारत का होगा या मध्य प्रदेश का होगा या राजगढ़ का कहीं मिले तो देखना। कोई भी नक्शा किसी के पास देखना, उसमें ये स्केल या आर एफ लिखा हुआ रहता है। अब क्या है, अगर हमने मान लो अपनी सामान्य प्लास्टिक की स्केल से किन्हीं दो बिंदुओं की दूरी नापी नक्शे के कागज़ पे, और मान लो उनकी दूरी आई दस सेंटीमीटर, तो इसका मतलब ये दो शहर हैं, मान लो दो शहर, उनकी दूरी अपन ने नापी तो नक्शे में नापा तो दस सेंटीमीटर थी, तो इसका मतलब वास्तविकता में उस ज़मीन पे कितनी होगी, दस सेंटीमीटर गुणा पाँच लाख या पाँच किलोमीटर, है ना। एक सेंटीमीटर अभी अपन ने हिसाब लगा के देखा, एक सेंटीमीटर पाँच किलोमीटर को दर्शा रहा है, तो दस सेंटीमीटर कितने को दर्शाएगा, पचास किलोमीटर को, ठीक है। अब मान लो वक्त के साथ साथ वो नक्शा सिकुड़ गया। पुराने ज़माने में क्या होता था, वो नक्शा कपड़े पे बनाए जाते थे और उसको फिर रोल करके पीठ में कहीं उसको रोल करके गोल करके रख लेते थे, फिर जब उसका काम पड़ रहा तो फिर उसको खोल के देखते थे। कागज़ में क्या समस्या है, जैसे समुद्र की यात्रा करनी है या कहीं और यात्रा कर रहे हैं तो हो सकता है वो भीग जाए, कागज़ ख़राब हो सकता था, तो कपड़े पे बना लेते थे नक्शा। और वक्त के साथ साथ सौ साल बाद मान लो नक्शा सिकुड़ गया, तो जो दूरी अपन ने स्केल से नापी दो शहरों के बीच की, अपनी प्लास्टिक की स्केल से दस सेंटीमीटर अभी नापी है, तो सौ साल बाद हो सकता है वो नक्शा सिकुड़ जाए और उसकी दूरी नौ सेंटीमीटर ही रह जाए। और चूंकि उसके ऊपर आर एफ लिखा हुआ है, मान लो एक बटा पाँच लाख यानी एक सेंटीमीटर पाँच किलोमीटर के बराबर है, तो उस हिसाब से अगर अपन कैलकुलेट करें तो नौ सेंटीमीटर की दूरी दो शहरों के बीच में अगर दिख रही है तो वो पैंतालीस किलोमीटर हो जाएगी।
अभी क्या हुआ है, तो कपड़ा सिकुड़ने से दो शहरों के बीच का डिस्टेंस नक्शे में तो कम हो गया, लेकिन क्या वास्तविकता में ग्राउंड में वो डिस्टेंस कम हुआ? नहीं, ग्राउंड पे, ज़मीन पे तो वो दूरी उतनी की उतनी ही है ना, ज़मीन थोड़ी सिकुड़ती है, नक्शा सिकुड़ सकता है। तो फिर नक्शा सिकुड़ने के बाद भी सही रीडिंग पढ़ पाए, इसके लिए क्या करते हैं, एक स्केल बना के कपड़े के ऊपर बना के रख दे, बनाए, बनाने की, बना के सुविधा प्रदान करते हैं। उससे क्या होता है, अगर कपड़ा सिकुड़ जाता है तो ये जो स्केल है जिसकी मदद से हम उस नक्शे में नाप सकते हैं दूरी, वो स्केल भी उतनी ही मात्रा से सिकुड़ेगी। जैसे मान लो पूरा नक्शा या पूरा कपड़ा दस परसेंट सिकुड़ गया तो हर दूरी दस दस परसेंट कम दर्शाएगा वो नक्शा। लेकिन चूंकि वो उसके ऊपर स्केल बनी तो वो भी दस परसेंट सिकुड़ेगी। तो जब हम उसकी मदद से, उस सिकुड़ी हुई स्केल की मदद से अगर हम नापेंगे दूरियां नक्शे पर, तो वो सही दूरी बताएगी। इसलिए Graphical Scale का उपयोग होता था। एक दूसरी बात ये भी है, Graphical Scale का एक सुविधाजनक भी होता है जरिया। नॉर्मल क्या करते हैं अपन, अगर दो दो बिंदुओं के बीच की दूरी नापी, जैसे मैंने बताया था दस सेंटीमीटर है, अगर दो शहरों के बीच की दूरी स्केल से नापी नक्शे पे और वो दस सेंटीमीटर है, तो उनके बीच में वास्तविक दूरी प्राप्त करने के लिए बार बार उनमें आर एफ का मल्टीप्लाई करना पड़ता है। आर एफ रिप्रेजेंटेटिव फ्रैक्शन, जैसे एक बटा पाँच लाख मान लिया था, तो वो जो भी दिया हुआ है, तो नक्शे में बार बार कहीं कहीं दूरी पता करनी है तो बार बार वो मल्टीप्लिकेशन करना पड़ता है। उससे बचने के लिए भी एक तरीका है, ये जो Graphical Scale है हम इसको एक प्लास्टिक के टुकड़े पे बना सकते हैं और Graphical Scale में डायरेक्ट दूरी किलोमीटर में रख सकते हैं। जैसे एक सेंटीमीटर अगर पाँच किलोमीटर को दर्शा रहा है तो अपन ऐसी स्केल बना सकते हैं जिसमें ज़ीरो के बाद डायरेक्ट एक सेंटीमीटर की दूरी का जो पॉइंट है वहाँ पे लिख दें अपन पाँच किलोमीटर, फिर दो सेंटीमीटर की दूरी का जो पॉइंट है वहाँ पे अपन लिख दें दस किलोमीटर। तो ऐसा करके अपनी एक ऐसी स्केल बन सकती है जो उस नक्शे पे काम की है। जैसे यहाँ पे एक बनी हुई है, यहाँ पे ज़ीरो है, यहाँ से यहाँ है पाँच किलोमीटर, बीच में लिखा नहीं है, ये दस किलोमीटर, ये पंद्रह किलोमीटर, ये बीस किलोमीटर। तो इस स्केल के टुकड़े को हम नक्शे पर रख रख के डायरेक्ट पता कर सकते हैं यहाँ से पाँच किलोमीटर कहाँ है, यहाँ से दस किलोमीटर कहाँ है। बार बार कन्वर्ट करने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि अभी तो मैंने जो एग्जांपल दिया उसमें राउंड फिगर में था एक बटा पाँच लाख, और 10 सेंटीमीटर की दूरी अपन ने मान ली अभी अपनी चर्चा में। ये सब राउंड फिगर में हो ज़रूरी नहीं है तो बार बार ये मल्टीप्लिकेशन का झंझट से बचना है तो अपनी एक ऐसी स्केल बना सकते हैं। इस तरफ़ 20 किलोमीटर 40 किलोमीटर की बना रखी है तो इनकी मदद से नक्शे में डायरेक्ट किलोमीटर में अपन पढ़ सकते हैं। तो इस वजह से भी ये Graphical Scale बनाई जाती है। अब आपको Graphical Scale ड्रॉ करने का सवाल आएगा तो उसके लिए तीन चीज़ों की जानकारी हासिल करना है सवाल को देखकर। उस सवाल में लिखा हुआ रहेगा, मैं एक एग्जांपल देता हूँ कि एक ऐसी स्केल बनाए जिसमें एक सेंटीमीटर की रेखा चार सेंटीमीटर की दूरी को दर्शाए। ऐसी अगर उसमें लाइन लिखी हुई है तो आप समझ जाओ कि उसका आर एफ कितना होगा, एक बटा चार। तो सबसे पहली इंफॉर्मेशन अपन को चाहिए आर एफ, रिप्रेजेंटेटिव फ्रैक्शन, और वो अपन को सवाल को पढ़ के ही मालूम पड़ेगा। सेकंड इंफॉर्मेशन अपन को चाहिए कौन सी यूनिट को दर्शाना है स्केल में। जैसे अपन ने इसके पिछले वाले डायग्राम में देखा, यहाँ ऊपर की तरफ किलोमीटर में दूरियाँ दर्शा रहा है ये, तो कौन सी यूनिट में दर्शाना है ये अपने को पता होना चाहिए। नीचे ये वाली जो स्केल है इसमें मील में दूरी दर्शा रखी है, इंग्लिश में मील को माइल्स कहते हैं। ये भी सवाल पढ़ के पता चल जाएगा। और तीसरी चीज़ मैक्सिमम डिस्टेंस टू मेज़र या मैक्सिमम लेंथ टू मेज़र, अधिकतम दूरी स्केल से कितनी नापनी है, उससे मालूम पड़ेगा कि अपन स्केल कितनी लंबी बनाएँगे। जैसे जैसे यहाँ पे इस स्केल की अधिकतम दूरी कितनी है नापने योग्य, इस स्केल से हम अधिकतम कितनी दूरी एक ही बार में नाप सकते हैं, तो यहाँ शून्य है देखना, यहाँ से उल्टे हाथ की तरफ गए तो 20 किलोमीटर नाप सकते हैं, और जीरो से सीधे हाथ की तरफ गए तो 20, 40, 60, 80, 100 नाप सकते हैं, 100 किलोमीटर। और दोनों को जोड़ दें तो हो जाएगा इधर का 100 और इधर का 20, दोनों को जोड़ दें तो 120 किलोमीटर। तो इस स्केल की मैक्सिमम लेंथ नापने की कैपेसिटी है 120 किलोमीटर। किसी कारण से अगर हमें 200 किलोमीटर नापने योग्य स्केल इस प्रकार से बनानी होती तो इसे और लंबी बनाते, अगर उसकी आवश्यकता नहीं होती, मान लो 50 किलोमीटर तक नापने वाली ही स्केल बनानी होती तो हम इसको छोटी बनाते हैं। तो ये रिक्वायरमेंट एक्चुअली में सवाल में लिखा हुआ रहता है, पर एक्चुअली में ये नक्शे पे डिपेंड करता है और वो नक्शा किस पर्पज़ से बनाया जा रहा है उस पर निर्भर करता है। फ़िलहाल हमें ये जानकारी सवाल में लिखी हुई मिलेगी, जो क्वेश्चन आता है उसमें लिखा हुआ रहता है। कुछ फॉर्मूले लिख लो नोट्स में। आर एफ कैसे निकलेगा ये पहले भी बताया था। Length of object on drawing sheet, अरे सॉरी मैंने उल्टा बोल दिया, लेंथ ऑन ड्राइंग शीट बटा लेंथ ऑफ ऑब्जेक्ट। इसको Hindi में सरल भाषा में ऊपर आ रहा है कितना बनाया है और नीचे आ रहा है कितना है। फिर से सुनना, कितना बनाया है बटा कितना है, है ना। टेबल मैंने पाँच सेंटीमीटर की रेखा से बनाई है तो ऊपर आ जाएगा पाँच, उसकी लंबाई मान लो पचास सेंटीमीटर है तो नीचे आ जाएगा पचास। टेबल की लंबाई ज़्यादा है लेकिन बनाया चित्र छोटा है, तो कितना बनाया है बटा कितना है। पाँच सेंटीमीटर बनाया है लेकिन वो है पचास, तो पाँच बटा पचास, इसी प्रकार से निकालना है। और दूसरा total length of scale, scale की कुल लंबाई, तो उसमें आर एफ का गुणा करना है उस लंबाई में जो उस स्केल से हमें अधिकतम नापनी है। ये सवाल में दिया हुआ रहेगा कि मैक्सिमम कितनी दूरी हमें उस स्केल से नापनी है, वो यहाँ पे रखेंगे मैक्सिमम लेंथ टू मेज़र, और यहाँ आ जाएगा आर एफ। करके भी बताएँगे, अभी आगे बढ़ते हैं। तो टाइप्स ऑफ Graphical Scale पे आ जाते हैं, पहले थ्योरी ख़त्म करते हैं, उसके बाद ड्राइंग बनाएँगे, बड़ा मज़ा आएगा आप देखना ड्राइंग बनाने में। तो बीच बीच में थ्योरी पढ़ने में मुझे अच्छा नहीं लगता था, मुझे लगता आप लोगों को भी अच्छा नहीं लगेगा, क्योंकि जब ड्राइंग बनाने लगते हैं और वो अच्छे से बनने लगती है तो फिर उसी में मज़ा आने लगता है। तो पाँच प्रकार की हो सकती हैं फिलहाल अपन के सिलेबस के अनुसार: plane scale, diagonal scale, comparative scale, vernier scale और scale of chords. Plane scale ये अपने सिलेबस में है, अपन को इसे बनाना भी सीखना है, इसके सवाल अपन करेंगे। प्लेन स्केल में एक लाइन है, उसको कुछ बराबर हिस्सों में बांटना है। कितने बराबर हिस्सों में बांटना है <clears throat> वो सवाल पर निर्भर करता है। जैसे नीचे एक डायग्राम बना हुआ है, हालाँकि इसकी क्वालिटी बड़ी कम अच्छी है, इसको ध्यान से देखो क्या दिख रहा है।
इस स्केल को ध्यान से देखो, नीचे एक रेखा बनाई, उसके दस हिस्से कर दिए। देखो यहाँ वन, यहाँ ज़ीरो, फिर वन, ऐसा करते हैं। सबसे पहला हिस्से को और फिर बराबर हिस्सों में बांट दिया है। यहाँ पे नाइन लिखा है, इसका मतलब यहाँ ज़ीरो से यहाँ तक नौ हिस्से किए हैं और एक ये हिस्सा और है उल्टे हाथ की तरह, तो कुल दस हिस्से इसके किए होंगे। नीचे यूनिट लिखी डेसीमीटर। सवाल में लिखा हुआ रहता है कि कौन सी यूनिट शो करनी है और मैक्सिमम दूरी कितनी बनानी है, उस, उसके बेसिस पे अपन डिसाइड करते हैं कि इस लाइन के कितने हिस्से करने हैं। वो जब सवाल करेंगे तो समझ में आ जाएगा। फिर ये हिस्से करने के बाद जो पहला हिस्सा है, जो पहला पार्ट है उल्टे हाथ की तरफ, उसके भी वापस से कुछ छोटे छोटे अपन ने हिस्से कर रखे हैं, फिर से उसका डिवीज़न या विभाजन कर रखा है। तो प्लेन स्केल में दो यूनिट्स दर्शाई जा सकती हैं। एक तो ये बड़ी बड़ी यूनिट, जैसे वन टू थ्री फोर, ये जो बड़ी बड़ी दूरी पे लिखा है, और एक छोटी दूरियाँ हैं जो इसके अंदर, अभी हर एक पे नहीं लिख सकते इसलिए बीच में कॉमन एक लिख दिया है, बीच वाले हिस्से का पॉइंट फाइव, बाद का वन। अगर मान लो ये zero one two three four ये अगर सेंटीमीटर है तो ये छोटे छोटे हिस्से हैं मिलीमीटर, तो हम दो यूनिट दर्शा पा रहे हैं, है ना। इसमें अभी डेसीमीटर लिखा है, ये क्या होता है मैं आपको अगले लेक्चर में इसको डिटेल में बताऊंगा। अगर आपने ये याद नहीं रखा कि डेसीमीटर मतलब क्या, डेकामीटर, हेक्टामीटर, हेक्टोमीटर, ये सब क्या है, तो आप ये सब सवाल नहीं कर पाओगे, आते हुए भी नहीं बना पाओगे, क्योंकि फिर आपको मालूम नहीं पड़ेगा कितनी बार इसके डिवीज़न करने हैं। सेकंड टाइप की स्केल है डायगोनल स्केल। इसमें जब तीन यूनिट अगर पढ़नी है स्केल से तो इसको बनाई जाती है। जैसे यहाँ पे देखो, एक यूनिट तो हो गई मीटर, फिर मीटर के अगर दस हिस्से कर दें तो उसको कहते हैं डेसीमीटर, वो यहाँ पे पढ़ सकते हैं अपन। ये अगर ज़ीरो से वन सीधे हाथ की तरफ जाएं तो एक मीटर है, तो ये ज़ीरो से वन अगर उल्टे हाथ की तरफ जाएं, ज़ीरो से टू उल्टे हाथ की तरफ जाएं तो ये डेसीमीटर है। फिर उन डेसीमीटरों के भी अगर दस हिस्से कर दें बराबर एकदम, तो एक हिस्सा हो जाएगा सेंटीमीटर। तो ये तीन यूनिट्स को पढ़ने योग्य स्केल बना रही है।
इसमें जो छोटे छोटे डिवीज़न है, वो एक प्रिंसिपल ऑफ डायगोनल डिवीज़न से मिलते हैं। इसमें क्या किया है, देखो मान लो इस वाले अपन एक ट्रायंगल को देखते हैं, यहाँ पे ज़ीरो लिखा है, मेरे माउस से मैं दर्शा रहा हूँ। इसके ऊपर एक ट्रायंगल बना है। मान लो ये दूरी है एक मिलीमीटर, मान लो ये वाली दूरी। तो हमने क्या किया, ये रेखा बनाई और इसके दस हिस्से कर दिए। यहाँ भी एक रेखा बनाई, इसके भी दस हिस्से कर दिए। और इस इस बिंदु से ऊपर के बिंदु के बाद वाले बिंदु से रेखा जोड़ दी, तिरछी। इस बिंदु के ऊपर वाले बिंदु के बाजू वाले बिंदु से रेखा जोड़ दी। तो तिरछी रेखा जो बनी है, इसने क्या किया है, इस वाली दूरी जो अपन ने एक एम एम मान ली है, इसके दस हिस्से कर दिए हैं। कैसे? इसके जस्ट नीचे वाली ये वाली रेखा होगी नौ मिलीमीटर ए, ये अगर एक मिलीमीटर है तो ये हो जाएगी पॉइंट नाइन मिलीमीटर, ये हो जाएगी पॉइंट एट मिलीमीटर, ये point seven millimetre, point six, point five, point four, point three, इसके नीचे दिखना मुश्किल है पर है पॉइंट थ्री, यहाँ पे पॉइंट टू मिलीमीटर, यहाँ पॉइंट वन मीटर और यहाँ पे जीरो। तो इस प्रकार से इसको बनाना सीखेंगे तब और समझ में आएगा, अभी चिंता मत करो। कंपैरेटिव स्केल, एक ही स्केल में अगर दो यूनिट दर्शाई जा रही हैं जो अलग-अलग टाइप की हैं तो उसे कहते हैं अपन कंपैरेटिव स्केल। तो दोनों का आर एफ सेम होना चाहिए, जैसे कि ये स्केल, इसमें आपने ध्यान दिया ऊपर किलोमीटर है, नीचे माइल है। एक ही स्केल के नीचे मील में भी आप नाप नाप सकते हो और उसके ऊपर किलोमीटर में भी नाप सकते हो। तो ये और दोनों का आर एफ सेम है, तो ये एक के नीचे एक बनाए तो ऐसा कंपैरिजन हो जाता है। तो ये है कंपैरेटिव स्केल। इसमें ज़रूरी नहीं है कि एक के नीचे एक ही बनाए, दूर भी बनाई जा सकती है, पर वो एक ही ड्राइंग शीट पे बनती है। कंपैरेटिव स्केल प्लेन स्केल या डायगोनल स्केल किसी से भी बना सकते हैं, उनको सेपरेट भी बना सकते हैं या एक के ऊपर एक भी बना सकते हैं। कंपैरेटिव स्केल अपने को नहीं पढ़ना है, डायगोनल स्केल अपन पढ़ेंगे, उसको बनाना सीखेंगे। कंपैरेटिव स्केल बनाना नहीं सीखना है, पर सिलेबस में है इसकी थ्योरी, तो इतना अपन ने इसको पढ़ा है, सवाल में आए तो लिखना है। वर्नियर स्केल, ये तो आपने बचपन से इसके बारे में मेरे ख्याल से आठवीं के बाद से ही पढ़ना शुरू कर दिया होगा, हो सकता है पूरे पहले भी सिलेबस में हो आपके।
वर्नियर स्केल क्या रहती है? वर्नियर स्केल बहुत बारीक डिस्टेंस को भी मेज़र करने में उपयोग आ सकती है। उसमें दो हिस्से होते थे, आपको याद हो, एक मेन स्केल और एक वर्नियर। अगर आपने वर्नियर स्केल अभी तक नहीं देखी है तो वीडियो रोको और गूगल पे ढूंढो वर्नियर स्केल और नज़र भर के अच्छे से उसको देखो क्या है। अपने को वर्नियर स्केल बनाना नहीं सीखना है। वर्नियर स्केल में मेन स्केल पे अगर मान लो एक एक सेंटीमीटर की दूरी पे बिंदु बने और उनके बीच में एक एक मिलीमीटर की दूरी में छोटे छोटे रेखाओं से बिंदु बने तो वो मेन स्केल रहती है और वर्नियर नाम की एक छोटी सी स्केल रहती है जो उसके ऊपर फिसल सकती है, आगे से पीछे की तरफ फिसला सकते हैं। और वर्नियर स्केल में एक सेंटीमीटर के अंदर दस विभाजन न करते हुए ग्यारह विभाजन कर देते हैं या नौ विभाजन कर देते हैं, तो वो एक मिलीमीटर नहीं रहता है वो वो या तो एक मिलीमीटर से थोड़ा ज़्यादा या थोड़ा कम रखते हैं। फिर जितनी भी दूरी अपने को नापनी है, वो वर्नियर वाली नाम की जो छोटी स्केल रहती है उसको एडजस्ट करते हुए उसकी कौन सा डिवीज़न मेन स्केल के डिवीज़न से मैच हो रहा है ये देखते हुए अपन उससे दूरी नापते हैं। इसमें इतना ही। स्केल ऑफ कॉर्ड अलग आखिरी एक चीज़ है, ये स्केल एंगल नापने के लिए बनाई जाती है। जैसे चांदा से अपन नाप लेते हैं पैंतालीस डिग्री, तीस डिग्री, साठ डिग्री कितना एंगल है। वो चांदा अगर कहीं मिले नहीं तो अपन अपना खुद का भी एक ऐसी स्केल बना सकते हैं जिससे अपन चांदे की ही तरह एंगल नाप सकें। देखो मैं इसका डायग्राम बताता हूँ, ये देखो, ये अपने को बनाना नहीं सीखना है, ये सिलेबस में इसको बनाने का नहीं लिखा है। बनाएंगे अपन केवल प्लेन स्केल और डायगोनल स्केल पर इसकी थ्योरी है। तो यहाँ देखो ज़ीरो, दस, बीस, तीस से लेके अस्सी और उसके बाद यहाँ पे सी लिखा हुआ है, इसकी जगह होना चाहिए नब्बे। यहाँ पे आएगा ज़ीरो, तो ये डिग्री एंगल के नाप सकते हैं। पीछे देखो, it is based on length of chords of different angles measured on the same arc.
Length of chord आपको नहीं पता होगा शायद। कॉर्ड क्या होता है? कोई भी आर्क बनाया तो उनके आर्क के दो आखिरी बिंदुओं को बीच में सीधी रेखा से जोड़ दो तो उसे बोलते हैं कॉर्ड। तो लेंथ ऑफ कॉर्ड अलग-अलग एंगल की सेम आर्क पे मेज़र करें, उस बेसिस पे ये बनती है। अभी इतना डिटेल में इससे ज़्यादा पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। फिलहाल आपको ये थ्योरी याद रखनी है, आज अपन ने क्या पढ़ा। एक तो ये बात ध्यान रखना है कि स्केल जो Graphical Scale बनाई जाती है ड्राइंग शीट पर, वो असामान्य टाइप की स्केल होती है। और कितने प्रकार की ग्राफ <clears throat> कितने प्रकार की Graphical Scale होती है वो याद रखना। Plane scale, diagonal scale, comparative scale, vernier scale और स्केल ऑफ कॉर्ड। इनके बारे में लिखने को आता है तो लिखना है, जैसे कि ये सवाल दिया है असाइनमेंट आठ, write the types of Graphical Scale and their short description. Graphical Scale के प्रकार लिखिए और उनका छोटा डिस्क्रिप्शन लिखिए। अगले लेक्चर में मैं प्लेन स्केल बनाना सिखाऊँगा। उसके लिए आपको चाहिए कागज़, पेंसिल, दो प्रकार की पेंसिल, एच बी और फोर एच की पेंसिल या सिक्स एच की पेंसिल। इसके साथ स्केल चाहिए, एक रोलर स्केल चाहिए और रबर चाहिए, पर आपको रबर की आवश्यकता पड़ना नहीं चाहिए, एक ही बार में सही बनाना है तो ही वो अच्छा लगेगा डायग्राम, वरना वो कितना ही मिटा लो गंदगी दिखने लगती है। तो ये सब सामान के साथ तैयार रहो आप, ठीक है। ये मुझे ऐसा लगता है आप एन डी भट्ट की किताब पढ़ेंगे तो ये सब चीज़ों का बड़ा अच्छा आपको मिल जाएगा विवरण। इसके अलावा ये N P T E L, national programme for technical enhanced learning, I I T के प्रोफेसरों ने इसमें नोट्स बनाए हैं, वीडियो बनाए हैं, उसको आप देखो, आपको अच्छा लगेगा वो। लेकिन वीडियो सारे इंग्लिश में हैं, पर बहुत अच्छे हैं, तो आप उनको देखो, ठीक है। अगली क्लास में मिलते हैं, ओके बाय।